हलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल दिक्षित फैमिली व्लोग्स दोस्तों लेके आगयों में आज का अपना नया व्लोग तो आज का व्लोग बहुत ही डिफरेंट होने वाला है जैसा कि आप लोगों ने न्यूस में देखा ही होगा कि 9 दिसंबर को अरुणाचर प्रत इसलिए शेयर करना चाहती थी कि जिससे आप लोगों को तक की जानकारी पहुचे कि हमारे देश के फौजी हमारे देश की सुरक्षा के लिए और हम लोगों के लिए कितने तक पर खड़े रहते हैं कठिन परिश्रम करते हैं जी हां वो हर वक्त अपनी जान को हथेली में ल रक्षा भी की दोस्तों बॉर्डर पर तैना इस जाट बटालियन ने दुस्मनों के तो छक्के छुड़ा दिये शायद इस हरकत के बाद चीनियों को समझ में आ जाएगा कि फौजों के सामने टिकना हिंदूस्तान की फौज के सामने टिकना आसान बात नहीं है और अगर इ अगली बार इससे भी तगड़ा जवाब देने के लिए हमारे फौज के जवान तयार रहेंगे दोस्तों मैंने सोचा ये छोटा सा फ्लॉग आपके साथ इसलिए शेयर करूँ क्योंकि कहीं न कहीं मैं भी फौजी की फैमली से बिलॉंग करती हूँ आई होप आप इस बात को समझेंगे कि जब एक फौजी ड्यूटी करने के लिए अपने घर से निकलता है तो अपनी जान हथेली पे लेके निकलता है क्योंकि उसे नहीं पता है कि बौडर पर या ड्यूटी पर क्या होने वाला है दोस्तों हमारे देश के फौजी हर वक्त अपने देश की सेवा के लिए खड़े रहते हैं बिना किसी स्वार्थ भाव के दोस्तों जौब तो सभी करते हैं लेकिन एक फौजी होना आसान बात नहीं है मुझे अपने देश के फौजीयों पर जवानों पर नाज है और हम सभी भारतवाश्यों को उन पर गर्व होना चाहिए कि वो हमारे लिए 24 घंटे तैनाक ड्यूटी करते हैं चाहे बर्फ हो गर्मी हो धूफ हो बारिश हो वो इन सब चीजों को नहीं देखते हैं तो हमें अपने आर्मी पर इंडियन आर्मी को सलूट करना चाहिए आखिरकार इंडियन आर्मी ने चीनियों को पचाड कर अपने एरिया को अपने अंडर कर लिया है जी हाँ दोस्तों कवर कर लिया है लाइफ ओफ कंट्रोल बना ली है दोस्तों इसी तरीके से फॉजी हमारे हर कटनायों का सामना करने के लिए खड़े रहते हैं और हमें सुरच्छित करते हैं आई होप आपको मेरा ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा और उमीद करती हूँ कि आगे मेरे इसी तरीकी के व्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा प्लीस लाइक और सब्सक्राइब करने मेरे न भी जब्सक्राइब करते हैं